देश के जवानों को मिलेगी एक्स्ट्रीम कोल्ड क्लोधिंग सिस्टम की नई तकनीक दोस्तों हमारे देश के जवान हर वक्त तयार रहते हैं फिर चाहें वो सियाचीन की सर्दी हो या फिर जैसल मेर की कर्मी DRDO ने इसी चीज़ को देखते हुए अब आर्मी को एक नई ड्रेस देने का फैसला किया है जो की एक्स्ट्रीम कोल्ड क्लोधिंग सिस्टम से बनी हुई है इस तकनीक की मदद से आर्मी के जवान प्लस 15 डिगरी से माइनस 50 डिगरी सेल्सियस तक भी आराम से रह पाएंगे इससे पहले तक हम इस टेकनीक को बहार से इंपोर्ट करते थे लेकिन अब भारत इस ड्रेस को अपने ही देश में बनाएगा जिससे की भारत सरकार का खर्चा बचेगा आपको क्या लगता है आर्मी को और कौन-कौन सी नई तकनीक देनी चाहिए हमें कॉमेंट्स में ज़रूर बताइए